दोस्तो ओम नमस्ष शिवाय दोस्तो रोजाना अपना राशी फल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्टाल कर लें धनूराशी वालो हो जाओ तेयार को कि अब धनकी देवी मा लक्षमे के अशिरवस से आपको 18 अक्टूबर से 27 अक्टूबर यानि कि अक्टूबर महा के ये जो दस दिन है इन दस दिनों के अंदर आपको तीन जगाओं से बड़ा धनलाब होने वाला है जा दोस्तों इन दस दिनों में तीन जगाओं से धना आएगा यूँ कहें आप करोड़ पती बनोगे धनवान बनोगे मालामाल बनोगे ये जो दस दिनों का समय है आपके लिए धनलाब से बरा रहने वाला है माता लक्षमी बहुत प्रसन है महरवान है आपकी राशी वालो अब आपके जीवन से धन से सम्मंदित जो भी परेशानिया हैं वे शबी परेशानिया खत्म होने वाले हैं और आपको बड़ा धनलाग होने वाला है इन दस दिनों के अंतराल में आपकी जानकरे के लिए बता दे 18 टूबर से 27 अक्टूबर याने के 10 दिन जो हैं अक्टूबर महा के इन 10 दिनों में धनलक्षमी प्राप्तियोग शर्वाद शिद्योग अम्रशिद्योग धनियोग और राजियोग बन रहा हैं जिसमें कि दोस्तों आपको बड़े बड़े किस प्रकार इन 10 दिनों का समय रहेगा वीडियो में आपको वही बताएंगे कहां कहां से आपको धनकी प्राप्ति होगी वह आपको इस वीडियो में बताएंगे किस प्रकार मातलक्षमी के किरपा आपकी राशिवालों पर इन 10 दिनों में पड़ेगी शंपून जानकारी आपको देंगे बहुती महत्तपूर्ण वीडियो हैं और बहुती महभाग्यशाले वीडियो हैं नशीव वाला ही इस वीडियो को देख पाएगा समझ लेना खुशी से नाचने लगोगे घर परिवार के शवी लोग इतना अच्छा समय माता लक्षमी के पासे आपके लिए आ काम छोड कर वीडियो सबसे पहले देख लेए हो कहीं जा दोस्तों आगे सुरू करें वीडियो को सबसे पहले तो जिससे माता लक्षमी का इसरुड आपको प्राप्त हो सकी माता लक्षमी के किरपा हापकर आपके घर परिवार वालों के उपर सदैब अबर से तो चलिए शमे को नगवाते हुए बात करते हैं किस प्रकार धनकी देवी माता लक्षमी के शिम किरपाशे आपकी राशी वालों के लिए 18 अक्टूबर से 27 अक्टूबर हैने कि अक्टूबर महा के इन 10 दिनों का यह समय रहने वाला है चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो बता दें कि यह समय मा लक्षमी के असरवासे आपके लिए आत्यांत लाब देने वाला समय रहेगा यह वह समय होगा जब आप महसूस करेंगे कि आपको बड़ी-बड़ी सफलताएं बड़ी-बड़ी खुशकबरियां धनलाब और आपकी सभी मनों कामने पूर्ण हो रही है यह वह समय होगा क्योंकि अब महानलक्षमी योग का निर्मान हुआ है आपकी राशिवालों के लिए राज-योग बना है धन-योग आपके कुन्डली में बना है यूँ कहें धन की प्राप्ती तो होगी ही योगी आपको क्योंकि अब आपके ग्रहों में जो बड़े परिवर्तन होने वाले हैं वे बेहदी खास रहने वाले हैं आपके लिए आपकी अब किसमत चमकने वाली है यूँ कहीं जै दोस्तो मातलक्षमी के किर्पा आपके उपर अधिक से अधिक बनी रहने वाली है और आपको बता दें कि यदि आप मालक्षमी का नाम लेकर कोई भी कार्य शुरू करेंगे कोई भी कार्य आपने शुरू किया है या करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी निश्चित तोर पर मालक्षमी का नाम लेकर आप कोई भी कार्य करेंगे लाब मिलेगा और साथे साथ मालक्षमी के किरपा से आप अपने जीवन में अब भहुती तेजी से प्रगर्टी करते हुए आगे बढ़ेंगे सफलता के नहीं ने किर्थिमान इस्थाफित करेंगे आप और आपको हर छित्र में काम्या भी मिलने वाली हैं चाहे वे छित्र, शिक्षा का छित्र हो, नौकरी का छित्र हो या वेपार का छित्र हो, आपको नई-नई खुसकबरी मिलने के अब योग बन चुके हैं मालक्षमी महरवान हो चुकी हैं आपके उपर अत्यंत लाब देने वाला समय है आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखुकाब अंत होने वाला है दोस्तो और आपको बता दे इस साफधानी के तोर पर एक बात कि आप किसी के भी भेकावे में आकर कोई भी महत्पपून फैसला ना करें सोच समझ कर आप कोई भी फैसला करें क्योंकि यदि आप किसी के भेकावे में आकर कोई भी काम करते हैं या फैसला करते हैं तो वे आपको हित की वज़ा अहित पहुचा सकता है आपको नुक्सान हो सकता है उस फैसले से वे फैसला कोई भी हो सकता है आपके केरियर वेपार से जुड़ा हो सकता है प्रेम संबंदों से जुड़ा हो सकता है नोकरी से जुड़ा हो सकता है कोई भी फैसला सोच समझ करकर ना है और दूसरी बात कि आप के अंदर जो सबसे बड़ी कमी है कि आप दूसरों पर सबसे जल्दी विश्वास कर लेते हैं तो वह विश्वास भी आप सोच समझ कर करें इसका गलत फायदा लोग आपके मलग आपके नेचर आपके वेवार का जो आपके अच्छा वेवार है भोलापन वेवार है इसका गलत फायदा लोग उठा लेते हैं इससे आपको छटी पहुश सकती है हम यह इसलिए बता रहे हैं कि आपसे वो सारे काम करा लेते हैं या पैसे लेने की बात हो या आपना कोई काम हो उस वो आपसे निकल वा लेंगे लेकि जब आपकी बारी आएगी आपको कुछ नहीं मिलने वाला तो दोस्तो मेरा मतलब यह है कहने का की ऐसे लोगों से साफ़दान रहें जो आपको गलत यूज करते हैं मिस यूज करते हैं आप यह मान के चलें की आपको स्वैम ही आगे बढ़ना है कोई साथ नहीं देता किसी का अपना आप आगे बढ़ें तो कि यह समय आपके लिए ऐसा हो गया है कि अब जो भी कारे करेंगे आपको लाब मिलने वाला है तो डरना किया आपको सुरुआत कर दे किसी भी काम की जो भी कारे करें मन लगार कर करें लाब मिलना है यह मिलना है आपके और दोस्तो आपको यह भी बता दें आपके जीवन की सभी परकार किया विनासकारी सक्तियों का खात्मा स्वैम मालक्षमी करने वाली है जितना आप गरीब और जो तमन्द लोगों की मदद करेंगे उतना ही आप जीवन में तेजी से प्रगर्टी करेंगे दोस्तो किर्तिमान इस्थापित करेंगे नएने सफलताओं के क्या मैं अभी आपके कदम चूमेगी सफलताओं के घंडे गारेने वाले हैं मतलक्षमी आपको उपर सबसादिक महरबान रहने वाली हैं और जो लोग नोकरी की तलास में उनको मन्चाई नोकरी की प्राप्ति होगी यदि जो जातक प्रतियोगी परिक्षा नोकरी संबंदित दी हुई है तो उसके अच्छे परणाम आ सकते हैं उनके बशर्ते आप अपने वैपार के प्रति कारफ चित्र के प्रति सजग रहें आप चोकन्य रहें कोई आपके साथ धोका भी कर सकता है आपको हानी पहुँचा सकता है बस सतर्क रहना है आँक मूंद कर किसी पर विश्वास नहीं करना है किसी के भरोसे रह कर कोई डिसीजन नहीं प्राइस करेंगे निश्ची तोरपर सफल होगे और आपको बता दें इस तमय जो भी आप डिसीजन लेंगे कोई भी डिसीजन वे आपको निश्ची तोरप डिलाने वाला है कोई भी decision हो नौकरी से संबंदित, वैपार से संबंदित, विवा से संबंदित किसी भी प्रकार का कोई decision लेते हैं तो सफलता आपको मिलनी ही मिलनी है समय ही ऐसा है मन चहाँ आपको प्यार मिल सकता है जिससे आप प्रेम कर सकते हैं जीवन साती बनाना चाहते हैं तो यह मनों कामना भी आपकी पूर्ण हो सकती है और एए विवाईतों के लिए कोई अच्छा प्रिस्ताब विवा से संबंदित आ सकता है विवा से संबंदित चर्चा हैं उनके घर में चल सकती है उन्हें जल से जल एक अच्छे जीवन शाथी की प्राप्टी हो सकती है बहुत अच्छा सामें प्रेम संबंदों के लिए भी परिवार एक जीवन में खुष्या रहने वाली है और साते साथ आपको ये भी बता दे शंतान प्राप्टी के एक शुक्र जातको को शंतान प्राप्ति का शुक प्राप्त होने वाला है गर परिवर में किलकारिया गुजने वाली है शंतान प्राप्ति की बड़ी खुशकबरी अब आपको प्राप्त होने वाली है और आपको साथे साथ यह भी बता दें दोस्तों कि आप, यह तो आप अपनी कमजोरी समझें या कुछ समझें, क्रोध पर और वानी पर सही हम रखना है, जो आपके सबसे बड़ी कमजोरी है, क्रोधी तो बहुत जल्दी हो जाते हैं, और कुछ भी कुछ भी बोल देते हैं, बहुत से ऐसे हैं, क्रोध पन्यंतर नहीं कर पात को आपका किरोध और गरत वानी बिगाड़ देती है तो इस पर सही हम रखें किरोध पर नियनतर रखें अच्छा बोले और वान भी साबधानी पूरवक चलाएं आप कोई दुरगटना के भी चांस बन सकते हैं वान चलाएं तो वो साबधानी पूरवक चलाएं वैसे तो अंसुक की प्राप्ति हो सकती है वान आप खरी सकते हैं मकान खरी सकते हैं या प्रॉपर्टी खरी सकते हैं यह सपना भी आपका पूर्ण हो सकता है इस समय में और वीडियो में जाते जाते एक छोटी सी महत्पूर्ण बात और आपको बता देते हैं दोस्तो आप यदी छोड़ दें आप जल से जल जो मदिर्या पान करते हैं या गलत संगती का साथ है उसको यदि आप छोड़ देते हैं तो दोस्तों ऐसा करना मतलब गलत संगती का साथ छोड़ देना आप के लिए मैं लिक कर कह सकता हूँ लिक कर कहता हूँ कि ये लाइफ चेंजिंग साथ होगा आपके लिए गलत संगती का साथ छोड़ देते हैं लाइफ चेंजिंग जीवन बदल जाएगा आपका बस गलत संगती का साथ छोड़ देते हैं ऐसा करने से निरासा के बादलवी आपके जीवन से हमाईसया के लिए द सम्मान करें बड़ों का सम्मान करें फिर देखें कि कैसे आपके समस्त कार्य पूर्ण होते हैं हर काम्याभी मलगी आप सफलताओं के जंडे गार देंगे और दोस्तों स्वास्त संबंदित आपके लिए बताएं तो दोस्तों स्वास्त अच्छा रहने वाला है स्वास्त संब लेते हैं तो यह आपकी प्रेशानी का कारण बन सकता है तनाव मुक्त रहें इसके लिए रोज प्रेण्याम के सारा लें योगासन करें आयरविदिक चीजों का सेवन करें स्वास्त के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा दोश्तों दोस्तो मातलक्षमे की कृपा से हमने आपको इस वीडियो के मादम से बताया कि आपको कहां कहां से धंकी प्राप्ती होगी लाब मिलेगा आर्थिक रिस्तिती अच्छी होगी सफलताय मिलने वाली हैं संपूर जानकरी दी वीडियो को लाइक करना माता लक्षमे की किर्पा बनी रहे कमेंट स्बोक्स में सच्चे दिल से ज्यमा लक्षमे वश्य लिखना धन्यवाद